हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा नौ का Geet ageet. इस कविता के कवि हैं रामधारी सिंह दिनकर। दिनकर जी का जन्म 1908 में हुआ था और बहुत ही प्रसिद्ध कवि हैं ये। इस कविता में कवि ने प्रकृति की सुंदरता के साथ साथ जीव जंतुओं के प्रति प्रेम, मानवीय राग और प्रेम भाव का भी सजीव चित्रण किया है। यहाँ पर इन्होंने प्रकृति की सुंदरता का वर्णन किया और साथ ही साथ जो हमारे जीव जंतु हैं, जो प्रकृति में पाए जाते हैं, उनके लिए हमारे मन में एक प्रेम भाव होना चाहिए, उसका एक सुंदर चित्रण किया है। कवि को कहीं नदी के भाव में गीत का जन्म होता हुआ जान पड़ता है तो कहीं शुक शुकी नामक पक्षी के कार्यकलापों में भी गीत सुनाई देता है। और जब एक लोकगीत को गाता प्रेमी गीत गान में निमग्न होता दिखाई देता है, कहीं पर उनको लोकगीत में प्रकृति में दिखता है, कहीं पशु पक्षी में उनको प्रकृति नजर आती है और कहीं नदी के बहने में भी उनको गीत का जन्म होता दिखता है। तो कवियों को अपना काव्य ढूंढने के लिए कहीं दूर नहीं जाना पड़ता, कहीं दूर नहीं जाना पड़ता, उनको अपने आसपास की प्रकृति में ही वो सौंदर्य मिल जाता है जिससे कविता का जन्म होता। कवि का मानना है कि गुलाब का फूल, शुकी पक्षी और प्रेमी का प्रत्यक्ष रूप से गीत का निर्माण ना किया हो या गीत गान भले ही ना कर रहे हो, पर दरअसल वहां गीत का निर्माण और गान भी हो रहा है। मतलब डायरेक्टली भले वो गाना ना गा रहे हो, कविता ना बन रही हो, लेकिन वहां पर गीत अपने आप बन रहा है। क्या मतलब है कहने का कि कविता जो है वो प्रकृति में अपने आप उत्पन्न होती है, उसके लिए कुछ प्रयास करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। अब वो यहाँ पर इस कविता में एक प्रश्न करते हैं अपने आप से कि मेरे द्वारा गाया हुआ गीत सुंदर है या प्रकृति के द्वारा ना गा सकने वाला अगीत सुंदर है। जो गीत मैं गा रहा हूँ, मैंने अपने भावों को शब्दों का रूप दे दिया, लेकिन ये प्रकृति के अंदर जो गीत है ये इनको शब्द नहीं मिल पाए हैं, तो ये अगीत है, क्योंकि ये गाया नहीं गया तो ये अगीत है और मेरा गीत है, तो ये गीत और अगीत में सुंदर कौन है, ये प्रश्न वो इस कविता में करते हैं। तो बड़ी प्यारी सी छोटी सी कविता है, इसकी व्याख्या देखते हैं। गाकर गीत विरह की तटनी बेगवती बहती जाती है, दिल हल्का कर लेने को उपलों से कुछ कहती जाती है। तट पर एक गुलाब सोचता, देते स्वर यदि मुझे विधाता, अपने पतझड़ के सपनों का मैं भी जग को गीत सुनाता। गा गा कर गह गा गा कर बह रही निर्झरी, पाटल मूक खड़ा तट पर है, Geet ageet कौन सुंदर है। अब यहाँ मानवीकरण कर दिया है नदी का, नदी स्वयं बात कर रही है। गाकर गीत विरह के तटनी, तटनी मतलब नदी, तटों के बीच बहने वाली तटनी, दो तटों के बीच बहने वाली नदी तटनी। वो गाकर गीत विरह का यानी दर्द के दुख के गीत गाकर के खुद कह रही है, वेगवती वेगवती बहती जाती है और तेजी से बहती जा रही है और वो कुछ कहती जा रही है। क्या कह रही है कि मेरे दुख के, मेरे विरह के, मेरे बिछड़ने के जो गीत हैं, दिल हल्का कर लेने को उपलों से कुछ कहती जाती। वो अपने मन का बोझ कुछ हल्का करना चाहती है, तो जो गोबर के गोबर को ड्राई करके ऐसे केक बना देता है, काऊ डंग बोलते हैं उसको, तो उसके उपले कहते हैं Hindi में।
उसको फिर चूल्हों में जलाया जाता है, पूजा में भी हम हवन में भी उसका प्रयोग करते हैं। तो वो जो उपले किनारे किनारे सूख रहे हैं तट के किनारे, उन उपलों से बात कर रही है और अपने मन का दुख जो है वो उनको सुना करके मन हल्का करना चाहती है। तट पर एक गुलाब सोचता, और तट के किनारे ही कोई गुलाब खिला था, वो क्या सोच रहा है? देते स्वर यदि विजय, यदि मुझे विधाता, अगर ईश्वर मुझे स्वर दे देता, शब्द दे देता, मैं भी जग को गीत सुनाता, तो मैं इस दुनिया को मैं भी अपने गीत सुना पाता। गा गा कर बह रही निर्झरी, निर्झरी मतलब झरना, जो नदी का से जो झरना गिर रहा है वो झरना भी गा गा करके बह रहा है। पाटल मूक खड़ा तट पर है, पाटल एक गुलाब जो है वो शांत जो है वो तट पर खड़ा हुआ है। झरना गिरता है तो गिरने से भी संगीत उभरता है, नदी बहती है तो उसके वेग से भी संगीत उभर रहा है, लेकिन जो गुलाब है वो स्थिर एकदम तटस्थ तट पर खड़ा हुआ है। तो वो कह रहा है कि काश मुझे भी स्वर दिया होता तो मैं भी अपने मन के अपने पतझड़ के गीत सुनाता, पतझड़ के सपनों के, पतझड़ के सपनों के मतलब जो मेरे दुख के गीत हैं। गीत कब निकलता है बच्चों? गीत ज्यादातर वैसे तो हम खुशी में भी गाते हैं और दुख में भी गाते हैं, लेकिन कहा जाता है कि कविता जो है वो हमेशा वेदना से उत्पन्न हुई है। आह से उपजा होगा गान, ये पंत ने कहा था। तो जब दर्द आता है तब हमारे अंदर से गीत अपने आप निकलता है। तो जब कभी गुलाब में पतझड़ आता है तो क्या होता है, उसकी पत्तियां सब झड़ जाती हैं। तो वो कह रहा है वो जो पतझड़ के मेरे जो गीत हैं वो मैं सुना पाता अगर मेरे पास स्वर होता। पाटल मूक खड़ा तट पर है, और पाटल वो पत्तों वाला गुलाब खड़ा हुआ है, और वो मूक मतलब चुपचाप मुंह बंद करे, मूक मतलब जिसमें शब्द ना हो। Geet ageet कौन सुंदर है। अब कवि अपने आप से प्रश्न कर रहा है, ये जो गीत, मेरे गीत जो मैं लिख रहा हूँ ये सुंदर है या पृथ्वी द्वारा दिया हुआ गीत जो अगीत रह गया, जो कि नहीं गाया जा पाए, वो ज्यादा सुंदर है। इसकी व्याख्या देखते हैं। कविता के इस भाग में नदी के बहने से जो सुंदर दृश्य दिखाई देता है, कवि ने उसका बहुत सुंदर वर्णन किया है। कवि कहता है कि नदी को बहता हुआ देखकर ऐसा लगता है जैसे नदी किसी के बिछड़ने से दुख में दुखी होते हुए गीत गाते हुए आगे तेजी से बहती जा रही है। बच्चों, कवि जो होते हैं वो कल्पना शक्ति है वो बहुत अच्छी होती है। तो वो नदी बह रही है, उससे कलकल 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 आवाज आ रही है, तो कवि सोच रहा है ये जो आवाज है, इसके इस आवाज में नदी अपने दुख को, किसी से बिछड़ने के दुख को वर्णित करे। किससे बिछड़ रही नदी? पहाड़ों से बिछड़ करके नीचे जाती है वो। तो वो जो अपनी बिछड़न है, अपना विरह का दर्द है, वो अपने गा, गाने में एक दुनिया को बता रही है और वो तेजी से बह रही है। ऐसे में लगता है कि वह अपना दुख कम करने के लिए किनारों से कुछ कहती हुई बहती जा रही है। और ऐसा लग रहा है कि वो किनारे पे जो उपले हैं उनसे और किनारों से कुछ कहती हुई जा रही है, अपना दुख उनको बताते हुए बहती तेजी से चली जा रही है। कवि कहता है किनारे के पास ही एक गुलाब चुपचाप यह सब देख रहा है, अपने मन में सोच रहा है कि यदि भगवान ने उसे भी बोलने की शक्ति दी होती तो वह भी पूरी दुनिया को अपने सपनों के गीत पर सुनाता, अपने पतझड़ के सपनों के गीत सुनाता। झरना भी बह कर गीत गा रहा है। अब झरना ऊपर से कलकल कलकल झरना बह रहा है तेजी से, तो जो आ, पानी की जो आवाज है, यानी उनको तो स्वर मिला हुआ है, वो तो अपने स्वर में किसी भी भाषा में बात करें पर वो अपने दर्द को बता पा रहे हैं।
और गुलाब किनारे खड़ा चुपचाप देख रहा है, लेकिन गुलाब जो है वो मौन है, मूक है, वो नहीं कह पा रहा। तो कवि यह सब सोच कर देख कर सोच रहा है कि मेरे द्वारा गया हुआ गीत ज्यादा सुंदर है या प्रकृति द्वारा ना गा सकने वाला अगीत सुंदर है। यहाँ यही गीत और अगीत कविता है। दूसरा, दूसरी पंक्तियां देखिए, अगली पंक्तियां। बैठा शुक उस घनी डाल पर जो खोते की छाया देती, पंख फुला नीचे खोते में शुकी बैठ अंडे है सेती। गाता शुक जब किरण बसंती छूती अंग पर्ण से छनकर, किंतु शुकी के गीत उमड़कर रह जाते स्नेह में सनकर। गूंज रहा शुक का स्वरवन में फूला मग्न शुकी का पर है, Geet ageet कौन सुंदर है। अभी इनकी नजर दूसरी तरफ गई तो क्या देखा इन्होंने, बैठा शुक उस घनी डाल पर। शुक मतलब तोता, तोते को शुक संस्कृत में कहते हैं कि एक तोता जो है वो घनी डाल में बैठा हुआ है, जो खोते की छाया देती, जो उसको खोते मतलब उसके घोंसले को घनी छाया दे रही है, खोता मतलब घोंसला, उसके छाया देने वाला जो पेड़ है उस पर एक तोता बैठा हुआ है। पंख फुलाकर नीचे खोते में, और नीचे जो है वो अपने पंख को फुलाए हुए एक खोते में जो है वो शुकी बैठ अंडे है सेती। और घोंसले में जो शुकी है यानी जो तोती है वो अपने पंख फुला करके अपने अंडों के ऊपर उसको से रही है। सेना समझते होंगे आप, अंडों के ऊपर बैठकर गर्मी देती है चिड़िया, फिर अंडे में से बच्चे निकलते हैं, तो वो अपने बच्चों को से रही है। गाता शुक जब किरण बसंती, और शुक जो है वो अपना गाना गा रहा है, वो अपनी आवाज में बोल रहा है, बसंत का मौसम है और वो गा रहा है। अभी ये तोता जो है वो गा रहा है, कब गाता है? छूती अंग पर्ण से छनकर। अभी सूरज की किरणें जो है वो, वो उसके पंखों को छू रही हैं, तोते के पंखों को छू रही हैं, तो उस स्पर्श से वो खुश हो रहा है तोता। बसंत का मौसम है, सूरज की हल्की हल्की किरण पड़ रही है, वो घने पेड़ की झाल डाल पर बैठा हुआ है और वो वहां गाना गा रहा है। शुकी के गीत उमड़कर रह जाते स्नेह में सनकर। अब शुकी जो तोती है वो अपने तोते का गाना सुनकर बहुत खुश हो रही है, उसके मन में भी गीत उमड़ रहा है, मन कर रहा है उसका भी गाए, लेकिन वो अपने तोते के प्रेम में ही बस मगन हो गई है। गा, तोते का गाना सुनकर के वो मस्त हो गई और वो खुद गा नहीं रही है, अपने तोते के गाने को सुनकर के आनंदित हो रही है। गूंज रहा शुक का स्वर वन में, और पूरे वन में शुक का स्वर गूंज रहा है, यानी तोते का जो स्वर है पूरे वन में गूंजायमान हो रहा है। फूला मगन शुकी का पर है, लेकिन शुकी का मन जो है वो फूल रहा है, खुशी से फूल रहा है, उसको लग रहा है अरे वाह मेरा तोता कितना अच्छा गाना गा रहा है, वो सुनकर के ही आनंदित हो रही है और अपने बच्चों को घोंसले में से रही है। लेकिन ये सब कुछ देखकर, प्रकृति का ये चित्र देख करके कवि के मन में आ रहा है, Geet ageet कौन सुंदर है? जो मैं गीत गाता हूँ वो ज्यादा सुंदर है या इस प्रकृति के जो अनकहे गीत हैं, जो अनगाए गीत हैं, ये अगीत हैं, ये सुंदर है। इसकी व्याख्या देखिए बच्चों। कविता के इस भाग में कवि तोता और मादा तोता के प्रेम का सुंदर वर्णन करता हुआ कहता है कि एक तोता पेड़ की घनी डाल पर बैठा है जो डाल उसके घोंसले की छाया देती है। उसी घोंसले में उस तोते की मादा अपने पंखों को फैलाकर अपने अंडे से रही है। कवि कहता है कि ये जब सूर्य की किरणें पत्तों से छनकर आती हैं तो तोते के पंखों का स्पर्श करती हैं और तोता गाना गाने लगता है।
उसका गाना सुनकर उसकी मादा भी गाना चाहती है, लेकिन उसके गीत केवल तोते के प्यार में लिपट कर रह जाते हैं और उसके मुंह से कुछ नहीं निकलता। मतलब वो गाना नहीं गा रही, वो उसी आनंद में खुश है। उधर तोते का गीत पूरे वन में गूंज रहा है और इधर उसकी मादा उसका गीत सुनकर फूली नहीं समा रही, मतलब बहुत खुश हो रही है, अर्थात वह बहुत खुश है। कवि यह देखकर सोच रहा है, मेरे द्वारा गाया गीत सुंदर है या प्रकृति द्वारा ना गा सकने वाला गीत सुंदर है। अगर प्रकृति के पास भी शब्द होते, स्वर होता, तो शायद प्रकृति हमसे अच्छा गीत गाती। लेकिन कवि यही यहाँ सोचने पर मजबूर है कि प्रकृति के द्वारा अगीत, जो ना गाया सकने वाला गीत है, वो अधिक सुंदर है या मेरे द्वारा गाया हुआ गीत सुंदर। काव्यांश तीन देखिए बच्चों। दो प्रेमी है, दो प्रेमी है यहाँ एक जब बड़े सांझ आल्हा गाता है, पहला स्वर उसकी राधा को घर से यहाँ खींच लाता है। चोरी चोरी छिपकर सुनती हुई न क्यों मैं कड़ी गीत की, विधना यूं मन में गुनती है, वह गाता पर किसी वेग से फूल रहा इसका अंतर है, Geet ageet कौन सुंदर है। अब यहाँ दूसरा वर्णन हो रहा है, दूसरा चित्र आंखों के सामने है कि कोई प्रेमी प्रेमिका है, वो बागों में खेत में घूम रहे हैं। दो प्रेमी है यहाँ, एक जब बड़े सांझ आल्हा गाता है। अभी एक प्रेमी जो है जब सांझ, सांझ मतलब शाम होती तो आल्हा जो एक लोकगीत है, एक तरह का विधा है ये गाने की, उसको गाता है शाम के समय। लोग जब गांव में आराम से बैठते हैं, काम से आते हैं, तो इस तरह के गीत गाते हैं। तो वो आल्हा गा रहा है। पहला स्वर उसकी राधा को घर से यही खींच लाता है और जैसे ही उसका गाना उसकी प्रेमिका के कानों में पड़ता है, राधा प्रेमिका के कानों में पड़ता है, तो वो खींची चली आ रही है। चोरी चोरी छुप कर सुनती है और चोरी चोरी वो उसका गाना सुन रही है अपने प्रेमी का। हुई ना क्यों मैं कड़ी गीत की विधना, विधना यूं मन में गुनती है। वो कह रही है मैं काश मैं इस गीत की कड़ी बन जाती, कड़ी मतलब इसका अंतरा बन जाती, स्थायी बन जाती। विधना मतलब भाग्य है, ईश्वर है, विधाता, अगर तुमने मुझे इस गीत का, इस संगीत के एक शब्द बना दिया होता। यूं मन में अपने मन में सोची काश मैं इस संगीत की होती तो मैं इस, इसके मुंह से निकल रही होती, तो शायद ये मुझे गा रहा होता। मतलब वो अपने प्रेमी का सानिध्य उसके पास जाना चाह रही है और अपने मन में सोची हे विधाता काश मैं इसी इस गीत का वो छंद होती जिसे ये गुनगुनाता। वह गाता पर किसी वेग से फूल रहा है इसके अंदर। गा तो वो प्रेमी रहा है, लेकिन प्रेमिका का अंतर जो अंतर मतलब दिल जो है वो हृदय वो फूल रहा है, मतलब खुशी से फूल ही नहीं समा रही है अपने प्रेमी का गीत सुन करके। तो यहाँ एक प्रेमी प्रेमिका का वर्णन है। फिर वो प्रश्न करता है Geet ageet कौन सुंदर। अब वो कह रहा है मेरे गीत ज्यादा सुंदर है या जो वो प्रेमिका जो गा नहीं पा रही है उसका गीत अधिक सुंदर है। व्याख्या देखिए बच्चों। कविता के इस भाग में कवि दो प्रेमियों का वर्णन करते हुए कहता है कि वन में दो प्रेमी रहते हैं। दोनों प्रेमियों में से जब एक प्रेमी शाम के समय कोई लोकगीत गाता है, प्रेमिका उसके गाने को सुनकर अपने घर से वन की ओर खींची चली आती है। वह चोरी चोरी छुप छुप कर अपने प्रेमी का गाना सुनती है और मन में सोचती है कि वह उस गीत का हिस्सा क्यों नहीं बनती। मतलब काश मैं इस गीत का हिस्सा होती, या तो मैं इसके साथ गा पाती, उसके साथ बैठ पाती, या गीत के शब्द बन जाती।
जब प्रेमी गाता है तो प्रेमिका का मन प्रसन्नता से फूला नहीं समाता। कवि यह सब देखकर सोच रहा है, मेरे द्वारा गाया हुआ गीत सुंदर है या प्रकृति के द्वारा ना गा सकने वाला अगीत सुंदर है? तो यहाँ पर उसके मन में फिर से ये प्रश्न आता है। तो यहाँ बच्चों ये कविता खत्म होती है। छोटी सी कविता है, तीन चित्र हैं इस कविता में। पहला चित्र है नदी झरने का और गुलाब के फूल का, दूसरा है तोते का, तोता और तोती का, और तीसरा है एक प्रेमी प्रेमिका का जो कि जंगल में गीत गा रहे हैं। उन सबको देख करके कवि को ये एहसास हो रहा है कि शायद मेरा गीत जो है वो छोटा है, कमजोर है, ये जो प्रकृति में गीत है वो ज्यादा मधुर है। तो वो पूछ रहा है मेरा गीत अच्छा है या प्रकृति का ना गाया जा सकने वाला अगीत ज्यादा सुंदर है। बच्चों ये है छोटी सी कविता, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गई होगी। आसान बहुत है। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी कविता के प्रश्नोत्तर के साथ। वीडियो को ध्यान से सुनिए, समझने की कोशिश करिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। Good bye.